हाल ही में आया है SIPri का रिपोर्ट और ये कहता है कि भारत पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा हथियारों का आयात करवाता है। आइए समझते हैं SIPri report को और साथ ही साथ ये भी समझेंगे कि आखिर ऐसा क्यों है कि हम अब निर्भर नहीं रहना चाहते हैं रशिया पे, तो रशिया पर धीरे-धीरे हमारी डिपेंडेबिलिटी कम होती जा रही है। एक समय था जब रशिया से हम 76% तक का हथियार आयात करवाते थे और अब सिर्फ 36% तक ही हम हथियारों को आयात करवा रहे हैं रशिया से। SIPri, SIPri 1966 में बना था। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? इसका हेडक्वार्टर है स्टॉकहोम में। तो स्टॉकहोम में इसका हेडक्वार्टर है और स्टॉकहोम कहाँ का कैपिटल है? ये कैपिटल है स्वीडन का। तो स्टॉकहोम होता है स्वीडन का कैपिटल। अब यहाँ पे आप देखेंगे कि SIPri का फुल फॉर्म क्या है। SIPri का फुल फॉर्म है स्टॉकहोम, स्टॉकहोम इंटरनेशनल, यानी कि अंतरराष्ट्रीय ये संगठन है और ये पीस रिसर्च के लिए काम करता है, यानी कि ये शांति के लिए काम करता है। पीस रिसर्च इंस्टीट्यूट है ये आपका SIPri. साथ ही साथ अब इसके रिपोर्ट की बात करें तो इसने रिपोर्ट शुरू किया था 1960, 1964 से अपना रिपोर्ट देना और इसके बाद हर 5 साल पे इसकी नई रिपोर्ट आती है और अब आ गया है इसका नया रिपोर्ट। तो इसके नए रिपोर्ट में जो विशेषताएं हैं उसको हम समझने की कोशिश करेंगे कि सबसे ज्यादा हथियारों का इंपोर्ट या आयात कौन-कौन से देश करवाते हैं। आपको नंबर 1, नंबर 5 और नंबर 10 याद रखना जरूरी है। भारत नंबर 1 पे है, यानी कि अगर पूरे दुनिया में 100 हथियारों का इंपोर्ट हो रहा है तो उसमें से 9.8 इंपोर्ट भारत करवा रहा है। 9.8% तक का इंपोर्ट अकेले भारत करवा रहा है। सेकेंड नंबर पे है सऊदी अरेबिया, थर्ड नंबर पे है कतर, थर्ड नंबर पे आप देखेंगे कतर, फोर्थ नंबर पे जो देश है वो है यूक्रेन, जिस पे अभी रशिया ने अटैक किया है, और फिफ्थ नंबर पे है आपका पाकिस्तान। जी, तो पाकिस्तान भी अब, पाकिस्तान जो है ये भी फिफ्थ नंबर तक पहुंच चुका है। पाकिस्तान में 4.3% तक हथियारों का, पूरी दुनिया में 4.3% भागीदारी पाकिस्तान की है। फिर आता है जापान, जापान के बाद है इजिप्ट, इजिप्ट के बाद जो देश है वो है ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया के बाद जो देश है, जो नाइन्थ पोजीशन पे जो देश है उसका नाम है साउथ कोरिया, और फिर टेंथ पोजीशन पे है चाइना। तो साउथ कोरिया के बाद टेंथ पोजीशन पे आता है चाइना, जो कि 2.9% तक का इंपोर्ट करवाता है। ये टॉप 10 देश हैं जो कि हथियारों के इंपोर्ट करवा रहे हैं। अब जब हम भारत की बात करते हैं तो हमने देखा कि 1960 से लेकर अभी तक, यानी 1960 का जब ये रिपोर्ट आया था से लेकर 2013 तक रशिया पर हमारी निर्भरता बहुत ज्यादा थी। We were very dependent on Russia, यानी कि रशिया से हम करीबन 76% तक का आयात करवाते थे, लेकिन अब हमने ये आयात को कम कर दिया है और ये 36% हो गया है। तो जो टॉप तीन देश हैं, रशिया से हम 36%, सेकेंड नंबर पे जो देश है वो है फ्रांस, यानी कि फ्रांस से हम 33%, और थर्ड नंबर पे हमारे लिए इंडिया के लिए जो देश है वो है अमेरिका। अमेरिका से 12% तक हथियारों का आयात करवा रहे हैं। तो बात आती है कि क्यों ऐसा हुआ है कि फ्रांस इतना ज्यादा बढ़ गया है। तो फ्रांस के बढ़ने का कारण है कि फ्रांस से हमने 36 राफेल लिए हैं। अमेरिका के बढ़ने का कारण है कि अमेरिका से हमने M Q nine B drones यानी कि रिपर ड्रोन्स लिए हैं। फिर हम बात करेंगे कि रशिया से हमारी, हमने रशिया से इतना पार्टनरशिप कम क्यों किया है, इतना परसेंटेज कम क्यों किया गया है। तो इसका ये कारण है कि रशिया से टाइम का इशू हो रहा था। रशिया, क्योंकि रशिया और यूक्रेन का कॉन्फ्लिक्ट चल रहा था, तो रशिया एंड यूक्रेन के कॉन्फ्लिक्ट में जो हमारा एंगेजमेंट था रशिया के साथ वो पूरा टाइम पे नहीं हो पा रहा था। साथ ही साथ हम देखें कि रशिया और चाइना, इन दोनों के रिलेशन समय के अनुसार बहुत ज्यादा घनिष्ठ हो चुके हैं। तो रशिया और चाइना के रिलेशन से भी इंडिया को थोड़ा इससे दुविधा हो रही थी कि अगर हम रशिया से कोई टेक्नोलॉजी ले रहे हैं तो उसके बारे में चाइना को इंफॉर्मेशन हो सकता है, और चाइना पाकिस्तान का जितना भी इंपोर्ट होता है उसका 82% तक का इंपोर्ट, 82% तक का इंपोर्ट अकेले चाइना करता है। तो ये जो दो पड़ोसी देश हैं हमारे, जो कि भारत के अंतर्राष्ट्रीय, अगर हमें आईआर में कोई प्रॉब्लम होता है तो उसका मेन कारण है वो है चाइना और पाकिस्तान। ये दोनों के संबंध रशिया से काफी ज्यादा घनिष्ठ होते जा रहे हैं। चाइना पाकिस्तान को 82% तक का इंपोर्ट कर रहा है, पाकिस्तान इंपोर्ट करवा रहा है चाइना से 82% तक आर्म्स का, और पाकिस्तान का भी पोजीशन बहुत ज्यादा बढ़ गया है, यानी कि पाकिस्तान जो है वो फिफ्थ नंबर पे आ गया है इंपोर्ट के मामले में। चाइना और रशिया अपने टेक्नोलॉजी को शेयर करते हैं, इनके बीच ऐसे बहुत सारे ट्रीटी, बहुत सारे संधि साइन किए गए हैं जहां पे इनकी टेक्नोलॉजी को शेयर किया जा रहा है। और फिर हमने क्रायोजेनिक इंजन या फिर अभी रिसेंटली जो AMCA है, AMCA यानी कि एडवांस मीडियम कॉम्बैट एयरक्राफ्ट जो हमने देखा, इन दोनों में हमने ये चीज नोटिस की कि रशिया हमें इसमें तो हेल्प कर देगा कि वो हमें एयरक्राफ्ट दे दे, हमें ड्रोन दे दे, या हमें वो जो सैटेलाइट या जो क्रायोजेनिक इंजन है वो चाहिए वो दे दे, लेकिन उसकी टेक्नोलॉजी को साझा नहीं करना चाहता है। और इस कारण से भारत ने AMCA में क्या किया है कि भारत ने AMCA में अपने आप को आत्मनिर्भर बनाने की बात की है, यानी कि हम AMCA में हमने क्या किया है कि DRDO का जो एजेंसी है, DRDO का एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी है, उसने खुद से ये टेक्नोलॉजी को विकसित किया और उसके बाद हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड को दे दिया गया कि वो इसको मैन्युफैक्चर करेगा। तो हम आत्मनिर्भरता की ओर जा रहे हैं और इस कारण से भी हम रशिया पे अपनी डिपेंडेंसी को कम करना चाह रहे हैं। अगर दुनिया भर के एक्सपोर्टर की बात की जाए कि दुनिया भर में सबसे ज्यादा एक्सपोर्ट कौन सा देश करता है, तो दुनिया भर में सबसे ज्यादा एक्सपोर्ट अमेरिका करता है। इंडिया की बात नहीं हो रही है, दुनिया की बात हो रही है। उसके बाद फ्रांस करता है, थर्ड नंबर पर रशिया है और फोर्थ नंबर पे चाइना भी है, यानी कि चाइना दसवें नंबर पे है इंपोर्टर के टर्म पे, लेकिन चौथे नंबर पे है एक्सपोर्टर के टर्म पे। 42% दुनिया भर में एक्सपोर्ट अमेरिका करता है, सबसे ज्यादा ये एक्सपोर्ट यूरोपियन कंट्रीज में करता है। फ्रांस जो है वो 11% और रशिया भी 11% और चाइना भी इसमें आगे आ चुका है, यानी कि चाइना जो है वो 5.8% तक एक्सपोर्ट भी करता है। सभी देश अपने, सभी जितने देश की हम बात करते हैं, चाहे हम जापान की बात करें, चाहे हम यूरोपियन यूनियन की बात करें, चाहे हम इंडिया की बात करें, सारे देश अपने देशों में आयात को बढ़ावा दे रहे हैं, उनके देश में आयात बढ़ते जा रहे हैं। लेकिन चाइना एक ऐसा देश है जो कि अब कम इंपोर्ट करता है, यानी कि इसमें अगर हम देखें तो रिपोर्ट के रिपोर्ट के अनुसार जो ये रिपोर्ट आया है रिसेंटली, अगर ये देखा जाए तो आप देखेंगे यहाँ पे कि चाइना ने आर्म इंपोर्ट को 44% तक कम कर दिया है। ये आर्म इंपोर्ट को जब ये 44% तक कम करता है, इसका मतलब है कि चाइना आत्मनिर्भर हो रहा है। तो ये सारे डिटेल्स आपने यहाँ पे समझी और होपफुली ये सारे डिटेल्स को समझने के बाद आप इस क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं, जहां पे आपको दो कथनों पर विचार करना है। पहला कथन है कि Russia still remains India's main arm supplier और दूसरा कथन है कि रशिया का शेयर इंडिया के इंपोर्ट में 50% से कम हो चुका है। तो इसको आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं और इसी तरह से जो भी टॉपिक आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है उसे हम 10 मिनट में डिस्कस करेंगे। Thank you.